हरिओम, मैं doctor Suryakant Pol, M B B S allopathic doctor हूँ। हम अंधेरी में रहते हैं। मैं फ़िलहाल इंडियन Navy डिफेंस में चीफ मेडिकल पोस्ट ऑफिसर के पोस्ट पर घाटकोपर में कार्यरत हूँ। मैं मेरे निजी जीवन का जो अनुभव मुझे आया है मैं आपके सामने बताने जा रहा हूँ। ओम मन सामर्थ्य दाता श्री Aniruddha आय नमः, इस मंत्र का मुझे ज़िंदगी में आया हुआ अनुभव आपको मैं बताने जा रहा हूँ। मैं उन्नीस सौ पचासी में इंडियन Navy डिफेंस में मेडिकल ऑफिसर पद पर भार संभाला हूँ और करीबन पंद्रह साल यानी उन्नीस सौ निन्यानवे तक मैं बम्बई में मेरी पोस्टिंग थी और उन्नीस सौ निन्यानवे में मेरा तबादला उरण करंजा में हुआ और उसी दौरान मेरे पिताजी को भी पैरालिसिस का अटैक आ गया और तभी भी मेरी माँ कैंसर से पीड़ित थी। अब तक की मेरी ज़िंदगी में सब खुशहाल और सहजता से जा रहा था, कोई चीज़ की कोई शंका नहीं थी, कोई तकलीफ़ नहीं थी। लेकिन ये दो जो बड़े झटके मुझे लगे, ये मेरे ज़िंदगी में अचानक हुए हुए बदलाव के कारण हुए थे। और तब मैं सोचता था ये मेरे ज़िंदगी में क्या हो रहा है, मैंने अभी तक किसी का मन नहीं दुखाया है, मैं सबके साथ अच्छा व्यवहार करता हूँ, सब अच्छे कर्मों के पीछे रहता हूँ, तो मेरे जीवन में क्या हो रहा है। ये मेरा थोड़ा सा झटका मुझे लगा, लेकिन मेरी खुद की जो इच्छा थी और मेरी पहले से आदत थी तो मैंने खुद को संवार लिया। और मुझे मेरे नौकरी के कारण मेरी ड्यूटी का समय था सवेरे नौ से लेकर शाम को पाँच बजे तक, और उसके पश्चात हमारा अटैचमेंट वहाँ के अस्पताल में हुआ करता था, जहाँ हम ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर के जरिए पूरे रात और नेक्स्ट डे फुल डे करके दूसरे दिन शाम को घर पर आते थे। ऐसे हमारा ड्यूटी का नेचर था। शुरू में तो बहुत हौसला था, खुद को संवार लिया था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो एक अपनी खुद की मेहनत होती है, हमारी खुद की कष्ट करने की जो एक सीमाएं होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता मेरी सीमाएं कम होती जा रही थी और मैं खुद को ज़िंदगी में बहुत परेशान महसूस कर रहा था। क्योंकि एक तरफ मेरे माजी का कैंसर का प्रॉब्लम चल रहा था, दूसरी तरफ मेरे पिताजी का पैरालिसिस बेड रिडन थे, तीसरा मेरा घर से दो दो दिन बाहर रहना, मेरे छोटे बच्चे थे, मेरी फैमिली थी, और ये मेरे मन पे बहुत ही बड़ा बोझ चल रहा था। फिर भी खुद को संभाल कर चल रहा था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मेरी सहन शक्ति और मेरी सबूरी कम होती जा रही थी। और तब मैं भगवान से झगड़ने लगा कि मैं इतना सब अच्छा करने के बावजूद मेरे ज़िंदगी में ये सब क्या हो रहा है।
मैं मुझे क्यों परेशानी आ रही है। लेकिन कहते हैं ना, एक सरकारी मामला था, ट्रांसफ़र हुआ था, तो मैंने कोशिश की मेरे वरिष्ठ अधिकारियों से दिल्ली में जाके मिलकर कि मुझे फिर से बम्बई में, मैंने मेरे पूरे हालात बता दिए कि मेरे घर में क्या क्या परिस्थिति चल रही है और मुझे बम्बई में आना ज़रूरी है। लेकिन मेरी जो रिक्वेस्ट थी किसी ने सुनी नहीं और मुझे वहाँ ही सर्विस चालू रखनी पड़ी। ऐसे करते करते अढ़ाई साल निकल गए, यानी उन्नीस सौ निन्यानवे से करीबन दो हज़ार तक मैं दो हज़ार दो तक मेरा ये सिलसिला चालू रहा। और इस दौरान मेरा पूरा जो भी मेरी सबूरी थी वो ख़त्म हो टूटती जा रही थी और मैं हारने लगा हूँ ऐसे लगता था मुझे। मेरी जब ये ऐसी स्थिति देखकर मेरे जो कलीग ऑफिसर थे उनके भी नज़र में बात आने लगी और उन्होंने एक दिन मुझे, ये समय था अक्टूबर दो हज़ार दो का चौबीस तारीख का समय है, एक दिन मेरे दोस्त जो कलीग ऑफिसर है मेरे केबिन में आए और मुझे बोला, Doctor तुम बहुत मायूस लग रहे हो, क्या बात है, तुम्हारे कुछ परेशानी है क्या? तब बोलते हैं ना, जब भी खुद के दिल का जो तकलीफ़ होता है कोई सुनने वाला हो तो थोड़ा दिल हल्का होता है। तो मैंने उनके पास ये बात कह दी कि मेरी ज़िंदगी में ये सब ऐसा चल रहा है। तो उन्होंने मुझे सहजता से कहा कि देखो Doctor, एक मैं आपको कुछ बताने जा रहा हूँ, आप मानोगे तो करोगे तो देखो करके देखिए। तो मैं बोला क्या, क्योंकि तब मैंने सारी कोशिशें जो बोलती है ना एडमिनिस्ट्रेटिव चैनल, हर एक को जिसके हाथ से तबादला होने के लिए मदद हो सकती है, उन सब से मैं मिल चुका था, सबसे मैंने कोशिश की थी, रिक्वेस्ट की थी, लेकिन मैं कहाँ भी उसमें आशा की किरण नहीं देख पा रहा था। लेकिन जब ये मेरे कलीग ऑफिसर ने मुझे कहा चलो ये भी करके देख लेते हम, तो उन्होंने कहा जाइए आप वहाँ और Bapu का दर्शन ले लीजिए। मैंने बोला चलो ये भी करके देखते हैं। तो मैंने उस दिन मेरी ड्यूटी से मैंने जल्दी निकल कर, यानी चार बजे निकला, और उसके पहले मैंने एक काम किया, क्योंकि मेरे एक जो दोस्त है सदानंद सिंह वर्तक, जो मेरे ही सोसाइटी में रहते हैं, उनको हमने फ़ोन करके बता दिया कि मुझे इस प्रवचन में Bapu के दर्शन के लिए आना है और मैं अभी उरण में हूँ और मुझे आप दर्शन के लिए अंदर पहुँचाने की कुछ मदद कर पाओगे क्या? तो उन्होंने बहुत ही आनंद से कहा Doctor आप आइए, मैं कुछ व्यवस्था करता हूँ, और उन्होंने उनके भरोसे मैं आ गया। सात बजे मैं पहुंचा, Bapu आए नहीं थे, लेकिन ये सदानंद सिंह वर्तक खुद गेट पे, गेट नंबर वन पे खुद खड़े थे। उन्होंने पास लिया था मेरे लिए और मेरे लिए व्यवस्था की थी। मुझे जहां Bapu अपने प्रवचन देने के लिए आसन पे स्थित होते हैं उसके बराबर सामने जो जगह थी, पहले लाइन में मुझे बैठने का उन्होंने मौका दिया। मुझे तब तक तो कुछ नहीं चल रहा था, मैं बस खाली देख रहा था इधर उधर आया एक सामान्य इंसान जिसको कुछ आगे पीछे का मालूम नहीं, ऐसे साधे इंसान के जरिए मैं वहाँ बैठा हुआ था। Bapu आए और Bapu ने अपना प्रवचन शुरू किया।
प्रवचन शुरू किया तो मैं आपको ये जो कहने जा रहा हूँ, अपने सब Bapu भक्तों के मुँह से ये सुनने मिलता है, उसका अस, जो असर है उस दिन मुझे पहले ही दिन महसूस हुआ, वो ये कि ये जो Bapu हमारे एक घंटा उस दिन बात किए, ये केवल और किसी के लिए नहीं था, केवल मेरे ज़िंदगी के से संबंधित था और मेरे मन में जो भी आशंकाएं थी, शंकाएं थी, प्रश्न थे, इन सब का जवाब देने के लिए केवल Bapu बोल रहा है, ऐसा मुझे महसूस हो गया। मेरे दिल में ये था कि मैं सब इतना अच्छा कर रहा हूँ, फिर भी मेरी ज़िंदगी में ये क्या हो रहा है, मैं क्यों उतना भुगत रहा हूँ। तब Bapu ने अपने प्रवचन में कहा, ये जो भी आपके जीवन में आता है आपके कर्मों का फल होता है, आपके प्रारब्ध के निर्माण हुआ ये फल होता है और ये आपको भुगतना है। और कब आपके जब ही वो आपको भुगतना है, ऐसे वक्त जो अच्छे इंसान होते हैं उनको तब भुगतने को मिलता है जब भी उनके शरीर की क्षमता होती है, वो सहजता से भुगता जाए। तो मेरा मेरी उम्र उस समय बयालीस साल थी। Bapu ने ये कहा, मैंने मेरी उम्र का ये लगाया कैलकुलेशन, चलो मैं अभी भी जवान हूँ, मैं कर सकता हूँ, Bapu कह रहा है। आहिस्ता आहिस्ता मेरा Bapu से ये जैसे वो हमें बताते गए, प्रवचन में बातें करते, तो मेरा उनसे ज़्यादा सुनने दिल दिलो जान लगाकर मैं वो सुन रहा था, क्योंकि वो केवल मेरे लिए ही बोल रहा है, ऐसा मुझे महसूस हो रहा था बार बार। उन्होंने कहा, बेटा जब भी ये ऐसे कुछ होता है तो आपको भोग की वजह से आने वाला फल भुगत कर ख़त्म करना है और उसको बाजू में अगर ढकेल दोगे तो दोबारा वो आपकी ज़िंदगी में और ऐसे समय आएगा जब शायद आपकी शरीर की क्षमता न हो, तब आपको भुगतना पड़े। उससे अच्छा है जब वो फल तुम्हारे सामने अभी आया है तो उसको हंसते हंसते आप भुगतो और ख़त्म करो। ये Bapu ने कही हुई बात मेरे मन में पूरी तरह से घुस गई। मैं वो आहिस्ता आहिस्ता मैं समझने लगा कि बाप ये जो हो रहा है, मैं अभी तक भगवान से सवाल पूछता था ये मेरे ही ज़िंदगी में क्यों हो रहा है, मैं सब बाप भगवान से झगड़ा करता था ये क्यों हो रहा है मन में। लेकिन तभी मुझे Bapu ने पहले ही प्रवचन में कहा कि ये जो मैं भुगत रहा हूँ मेरे कर्मों का, मेरे प्रारब्ध का फल मैं भुगत रहा हूँ और जब मेरी क्षमता है तब मैं भुगत रहा हूँ, बस Bapu ठीक है। और Bapu ने इतना भी आश्वासन दिया, जो पूरे तहे दिल से मेरे चरण में आया है और मुझे उसने श्रद्धा रूप से मान लिया है तो कोई डरने की बात नहीं है, मैं आपके साथ हूँ। तो मेरे मन में दो जवाब तो मुझे मिल गए कि इस उम्र में मैं ये सहन कर सकता हूँ क्योंकि ये मेरे कर्मों का फल है। दूसरा ये जब भी मैं भुगत रहा हूँ तो मेरे साथ मेरा Bapu है। मैं मेरे मन में से वो तुरंत भावना आ गई, जब तक अभी तक मेरे मन में कभी मेरा Bapu नहीं मैं बोल रहा था, लेकिन उस वक्त मेरे मन में एहसास हुआ कि जब मेरे साथ मेरा Bapu है तो मुझे कोई डरने की बात नहीं है। मुझे ये जो भी फीलिंग, ये जो सफरिंग है वो मैं कर रहा हूँ और इसको मेरा Bapu मुझे सहायता कर रहा है। ऐसे होकर मैं प्रवचन एक घंटे का हो गया। उसके बाद हम उन Bapu के दर्शन लेके मैं बाहर आ गया। और मैं ये उसके पहले ये बात हुई थी जो मैं कहने जा रहा हूँ कि ये महीना था अक्टूबर अट्ठाईस तारीख की मैं बात कर रहा हूँ, और दो अक्टूबर को मुझे ऑफिस में एक लेटर मिला था जिसमें दिल्ली से आया हुआ लेटर था, क्योंकि मैं इंडियन Navy में डिफेंस से हूँ, सेंट्रल गवर्नमेंट से रिश्ता रखता हूँ, तो दिल्ली से हमें लेटर आया था कि Doctor पोल का तबादला बम्बई किया गया है। लेकिन वो लेटर में ये नहीं था कि वो उसका रिप्लेसमेंट कौन है। उसकी वजह से मुझे जो मेरे उरण के जो वरिष्ठ अधिकारी है उन्होंने मुझे रिलीव नहीं किया था। यानी ये जो छब्बीस दिन का मेरा जो समय निकल जा रहा था वो मेरा समय मेरे लिए एक एक दिन मेरे लिए एक एक साल लग रहा था, क्योंकि मैं हर दिन उठता था आज मुझे रिलीव किया जाएगा, आज मुझे रिलीव, लेकिन एक दिन भी ऐसे नहीं आ रहा था कि वो रिलीव होने जाए। जब भी मैं मिलने जाता मेरे सी ओ कमांडिंग ऑफिसर से बोलते आपका रिलीवर नहीं है, आपको नहीं छोड़ सकते हम। और उनका भी कहना सही था क्योंकि वहाँ Doctor नहीं था। तो मेरे मन में मैं निराश हो रहा था और निराशा का असर ये हो रहा था कि मेरे ज़िंदगी में का हंसना मैं भूल गया था। हर किसी से बात करूँ तो चिड़चिड़ापन था, मेरे बीवी से, मेरे बच्चों से, मेरे माँ से भी मेरा बर्ताव वही चिड़चिड़ापन था। ये सब छब्बीस दिन मैं भुगत रहा था और मुझे ऐसे लग रहा था कि एक दिन ये लेटर का जो भी मुझे तबादला फिर से बम्बई करना है वो नलीफाई होने वाला है। और उस अट्ठाईस तारीख की अक्टूबर की बात मैं बताने जा रहा हूँ, दोपहर को ये मेरे मित्र आए, उन्होंने मुझे सहजता से कहा Bapu के पास जाए। और उस दिन का जब मैं Bapu के यहाँ पहुँचा तो जिसका जैसा मैंने अभी तक जिक्र किया है कि पहली बार मेरे ज़िंदगी में मुझे ऐसे लगा कि ये मेरा Sadguru है, क्योंकि ये मेरे मन की बात जानता है और मुझे क्या चाहिए ये मुझे मार्गदर्शन करता है। तो मैंने पहले ही मेरे वो एक घंटे के प्रवचन में मैंने ये मेरा अभी का नहीं हमेशा जन्म जन्म का मेरा Sadguru है, ये मेरा मन में भाव पैदा हुआ और ये मेरे साथ चल रहा है तो मुझे दुख नहीं है और कष्ट भी नहीं है। ये मेरे मन में हुआ सबसे बड़ा परिवर्तन है था। और ये अनुभव मैंने घर पे जाकर मेरे बीबी को बताया, मेरे माँ जी को बताया, मेरे बच्चों को बताया। आज मैं खुश हूँ। उनको भी ये बहुत अचानक हुआ हुआ बदलाव, वो समझ नहीं पा रहे थे ये क्या अचानक हो गया, इनकी तबीयत तो ठीक है क्या नहीं, क्योंकि इतने दिन में छब्बीस दिन उनसे बहुत परेशानी से बात कर रहा था और आज अचानक गुरुवार को इनको मैंने बात नहीं बताई थी कि मैं Bapu के पास गया हूँ, लेकिन पहली बार जैसे मैं रात को घर पहुँचा तो मैंने कहा कि मैं ऐसे ऐसे Aniruddha Bapu के प्रवचन सुनकर आ रहा हूँ और ये मैं आपको कुछ बताने जा रहा हूँ। लेकिन मैं बता रहा था इस दिन मेरे चेहरे पर हंसी थी, आनंद था, उत्साह था। और ये सबसे बड़ा बदलाव मेरे फैमिली मेंबर्स ने नोटिफाई किया कि अरे कुछ तो आज बदल हुआ है। तो मेरे मनस वो जैसे हमने Bapu का मंत्र है वो मनस सामर्थ्य दाता श्री Aniruddhaय नमः, मैंने ये मंत्र बोल के ही मेरे फैमिली को पूरी कथा सुना दी तो उनको भी अच्छा लगा। और मैंने उस दिन एक बात मन में तय कर ली कि भले मेरा तबादला बम्बई हो या न हो, लेकिन इसके आगे मैं मेरे जो मैं फल भुगत रहा हूँ इसके लिए मैं कभी भी किसी को कोचूंगा नहीं, ना किसी को जिम्मेवार पकड़ूंगा, और मैं आनंद से ये फल भुगत कर ख़त्म करूंगा, क्योंकि अब मेरे साथ मैं अकेला नहीं हूँ, तो मेरा Sadguru मेरा Bapu है। ये मेरे मन में धारणा थी और मैंने सोच लिया भले अभी जब मुझे तबादला करवाना है मेरे वरिष्ठों को तब करे, अभी मैं इसके लिए ना मन में कभी इच्छा रखूंगा, कुछ नहीं करूंगा। मैंने मेरे Bapu से कह दिया। और केवल गुरुवार के बाद केवल पाँच दिन हो चुके थे और ये पांचों दिन मैं आनंद से बहुत ही प्रफुल्लित था, जा रहा था, आ रहा था। और मंगल, अगले हफ्ते का मंगल का दिन था, मुझे अचानक फ़ोन आ जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर से, Doctor Pol, you are to report back to Mumbai. मैं बोला sir any replacement? No, there is a strict order from the higher that you are supposed to report to this thing and the completion report has to be submitted by tomorrow. So better आप कल से आप बम्बई रिपोर्ट करिए और हमको ये दिल्ली को ये बताना है। अभी मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि जिस चीज़ के लिए मैंने वरिष्ठ अधिकारियों से जाके अपनी सत्य परिस्थिति बताने के बावजूद उन्होंने मुझे मदद नहीं की थी, जिसके लिए मैं कोर्ट में गया, कोर्ट ये सब सिचुएशन लेके कोर्ट ने भी वो मैंने मेरी दरखास्त नहीं सुनी। लेकिन ये सुनने वाला जो हमारा अकारण्य कारुण्य जो जिसके पास से हमें अभी हम सब पा रहे हैं, वो मेरा बाप, जिसने मे, मेरी पहली मन की शक्ति बढ़ाई कि बेटा तू जो भुगत रहा है वो आनंद से सहना। और उसके बाद मुझे उसने अनुभूति दी और मेरा तबादला अशक्य जो लग रहा था मुझे उसको सहजता से शक्य करके मुझे बम्बई में उन्होंने बुधवार से, नेक्स्ट वीक के बुधवार से मुझे रुजू होने के लिए भेज दिया। ये केवल केवल और केवल मेरा Sadguru था, उसी के कारण हुआ है, जिसके शरण में मैं गया और मैंने कुछ नहीं मांगा, केवल मेरे मन की बात की। और मेरा ये पिता था जिन्होंने बच्चे का दुख समझ लिया और बच्चे को इस दुख से कैसे बाहर निकालना है ये देखकर उचित समय पर मुझे फिर से बम्बई मिला। और तभी से मेरा Bapu का रिश्ता केवल इस जन्म का नहीं तो जन्मों जन्मों का है और मैं उसके ही चरण में रहने वाला हूँ। हरि ओम।